One ui 6 Android 14 का अपडेट इन सारे स्मार्टफोन्स के लिए लास्ट मेजर ओएस अपग्रेड होगा, जिसके बारे में आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। सो अगर आप भी samsung का कोई स्मार्टफोन यूज कर रहे हैं और अगर आपके भी samsung के स्मार्टफोन का नाम इस लिस्ट में है तो इसका मतलब आपके स्मार्टफोन में Android 14 one ui 6 का जो अपडेट है वो लास्ट अपडेट होगा। इसके बाद में आपके स्मार्टफोन में कोई भी मेजर ओएस अपग्रेड देखने को नहीं मिलेगा। सो अगले एक साल तक सिक्योरिटी पैच अपडेट जरूर से देखने को मिलेंगे, लेकिन वो भी मंथली नहीं मिलेंगे, वो भी आई थिंक क्वार्टरली देखने को मिलेंगे। लेकिन मेजर ओएस अपग्रेड जो है वो इन सारे स्मार्टफोन्स में लास्ट होगा, जिनके बारे में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। सो अगर आप भी एक samsung यूजर है तो यार आज की इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखना। One ui 6 Android 14 update के लास्ट अपडेट को लेकर कहीं आपके स्मार्टफोन का भी नाम इस लिस्ट में तो नहीं है। सो samsung के S21 series के बाद में, मतलब 2022 के बाद में जितने भी फ्लैगशिप स्मार्टफोन्स लॉन्च हुए हैं उन सभी में samsung की नई अपडेट पॉलिसीज के according 4 years major OS upgrade provide किए जाएंगे। मतलब samsung ने इन सारे ही फ्लैगशिप स्मार्टफोन्स के लिए जो ईयर 2022 के बाद लॉन्च हुए हैं उनके लिए 4 मेजर ओएस अपग्रेड देने का प्रॉमिस किया है। जैसे samsung का S21 FE smartphone year 2022 में लॉन्च हुआ था और Android 12 पर लॉन्च हुआ था, तो उसे Android 13 मिल चुका है और Android 14, 15 और 16 भी S21 FE को samsung की तरफ से रोल आउट किया जाएगा। तो इसका मतलब samsung के S21 FE smartphone को भी पूरे चार मेजर ओएस अपग्रेड मिलेंगे। जबकि samsung के इन मिड रेंज और बजट कैटेगरीज के स्मार्टफोन्स के लिए जो A series, M series और F series के स्मार्टफोन्स हैं, जिनके लिए Android 14 one ui 6 का जो मेजर ओएस अपग्रेड होगा वो लास्ट अपडेट होगा। इसके बाद में इन सारे स्मार्टफोन्स को कोई भी मेजर ओएस अपग्रेड देखने को नहीं मिलेगा। सो यहाँ पर बात करते हैं उन सारे स्मार्टफोन्स की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने लिस्ट है। सो सबसे पहले है यहाँ पर ए सीरीज के स्मार्टफोन्स, जिसमें सबसे पहला नाम आता है गैलेक्सी A72 का, उसके बाद में Galaxy A52, A52s 5G, उसके बाद में A23 और A13 Galaxy A series के ये सारे स्मार्टफोन्स हैं जिनके लिए one ui 6 Android 14 का जो अपडेट होगा वो लास्ट मेजर ओएस अपग्रेड होगा। इसके बाद में samsung की तरफ से कोई भी मेजर ओएस अपग्रेड इन सारे स्मार्टफोन्स को नहीं मिलेगा। तो अगर आप भी ए सीरीज के इन सारे स्मार्टफोन्स में से कोई स्मार्टफोन यूज कर रहे हैं तो यार आपके स्मार्टफोन में last major OS upgrade Android 14 का होगा। उसके बाद में है यहाँ पर एम सीरीज के स्मार्टफोन्स, जिसमें सबसे पहले नाम आता है Galaxy M53 5G smartphone का, उसके बाद में Galaxy M33 5G, M23 5G और M13, ये सारे M series के स्मार्टफोन्स हैं जिनके लिए one ui 6 Android 14 का जो अपडेट है वो लास्ट मेजर ओएस अपग्रेड होगा। उसके बाद में है गैलेक्सी F series के स्मार्टफोन, जिसमें F series के दो स्मार्टफोन्स है जो कि एलिजिबल है one ui 6 Android 14 update के लिए, लेकिन ये update last major OS upgrade होगा इन दोनों ही स्मार्टफोन्स के लिए जो कि है F23 और F13। ये F series के दो स्मार्टफोन्स हैं जिनके लिए Android 14 का जो अपडेट है वो लास्ट मेजर ओएस अपग्रेड होगा। वेल, ये थी उन सारे ही स्मार्टफोन्स के लिए जिनके लिए Android 14 का update last major OS upgrade होगा। one ui 6 Android 14 को लेकर कोई भी डिटेल्स आती है तो यहाँ पर आपको उसकी डिटेल वीडियो डेफिनेटली से देखने को मिल जाएगी, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करके रखना। सो फिलहाल यही सब कुछ था इस वीडियो में। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। सो मैं मिलता हूं आपसे अगली ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में। Thanks a lot for watching.